हेलो एवरीवन, ममता के Desi Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम खाजा की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे जो बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसे बनाकर इस होली पर इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बनाना बहुत ही आसान है और फ्रेंड्स इसे हम सिर्फ दो चीज़ों से बनाकर तैयार करेंगे और बहुत सारी परतों के साथ ये बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, कभी-कभी हम सोचते हैं कि ये बहुत टफ होता है बनाना, बट मैं बहुत सिंपल तरीके से ये रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी और आप इसकी आवाज़ को सुन सकते हो, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनके तैयार होते हैं। तो देर हम बिल्कुल नहीं करेंगे, रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। तो एक कप यहाँ पे मैंने चीनी लिया है और आधा कप पानी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे चीनी और पानी को घुलने तक हम यहाँ पे इस तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे आप एक दो मिनट ही पकाओगे, आपकी चाशनी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। दो इलायची फ्लेवर के लिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसी तरह से चलाते हुए आप देख सकते हो इसमें बहुत अच्छा सा उबाल आने लगा है। दो तीन ड्रॉप यहाँ पे मैंने लेमन जूस ऐड कर दिया है, जिससे हमारी जो चीनी है फ्रेंड्स क्रिस्टल्स बन जाते हैं, वो बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। तो दो तीन बूंद आप इसमें लेमन जूस ज़रूर ऐड करें और यहाँ पे चिपचिपी सी चाशनी बनाकर तैयार करना है। तो चाशनी तैयार हो गई है, उसे साइड में रखेंगे। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे एक कप मैदा लिया है और यहाँ पे पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, किसी भी मीठी चीज़ में अगर आप थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करते हैं तो उसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे मैं घी ऐड कर रही हूँ। तो तीन चम्मच मैंने यहाँ पे घी ऐड किया है। घी को मैं थोड़ा सा यहाँ पे मेल्ट कर ली हूँ, उसके बाद हम इसे ऐड कर देंगे और इसे हाथों से अच्छे से मलते हुए यहाँ पे हम डो जैसा बनाकर तैयार करेंगे। और आप देख सकते हो जब मैं इसे बाइंड कर रही हूँ तो ये बिल्कुल बॉल जैसा बनके तैयार हो रहा है, बिल्कुल भी नहीं टूट रहा है। मीन्स हमारा जो मोयन इसमें हमने डाला है वो बिल्कुल परफेक्ट है। उसके बाद अब हम यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर यहाँ पे एक आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो आटा जिस तरह से आप पूड़ियों के लिए लगाते हो फ्रेंड्स, उससे थोड़ा सा लूज़ हमें आटा लगाकर तैयार करना है। आटा बहुत ज़्यादा हार्ड और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए, मीडियम हम यहाँ पे आटा लगाकर तैयार करेंगे। उसे भी हम साइड में रखते हैं दस मिनट के लिए। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे तीन चम्मच चावल के आटे का यूज़ किया है और उसमें हम तीन से चार चम्मच ही घी ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम एक साटा बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से हमें यहाँ पे साटा बनाकर मैंने तैयार कर लिया है। आप इसकी जगह पे मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। मैदे का यूज़ करने से जब हम उसे फ्राई करते हैं तो तेल गंदे हो जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे चावल के आटे का यूज़ किया है। और चावल के आटा का यूज़ करने से फ्रेंड्स हमारा जो ये खाजा है बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। आटे को भी मैंने चेक कर लिया है और यहाँ पे छोटे-छोटे साइज़ के यहाँ पे बॉल्स बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो एक कप गेहूं के आटे से यहाँ पे छः बड़े बॉल्स बन के तैयार हो गए हैं। एक बॉल्स को ले लूँगी मैं और यहाँ पे एक पूड़ी के साइज़ का हमें यहाँ पे बनाकर तैयार करना है, लेकिन हम इसे बहुत पतला बनाकर तैयार करेंगे। और आप देख सकते हो मैं इसे इस तरह से फैलाते हुए बड़ी सी एक रोटी जैसा मैंने बना लिया है, लेकिन हमें इसे बहुत पतला बनाना है, तो इस बात का आप ध्यान रखें। और ये देखिए इस तरह से मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि मैंने कितना पतला यहाँ पे बनाकर तैयार किया है। अब हम इसे साइड में रखेंगे और इसी तरह से हम यहाँ सभी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने सभी बनाकर यहाँ पे तैयार कर लिया है और एक यहाँ पे मैं पूड़ी ले लेती हूँ और यहाँ पे एक पतला सा मैं यहाँ पे बना लेती हूँ, उसे मैंने बना लिया। अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, जो चावल और घी का हमने साटा बना के तैयार किया है इसके ऊपर अच्छे से हम लगा देंगे। और लगाने के बाद इसके ऊपर मैं दूसरी रोटी को इस तरह से रख दूंगी। अगर थोड़ी सी छोटी हो गई हो फ्रेंड्स रोटी आपकी तो हल्का सा आप उसे स्ट्रेच कर लें और उसके ऊपर फिर हम क्या करेंगे, साटा लगाएंगे, फिर तीसरी रोटी रखेंगे और उसके ऊपर फिर साटा लगाएंगे, फिर हम रोटी रखेंगे। इस तरह से करते हुए हम सभी रोटी को इसके ऊपर अच्छे से रख देंगे और लास्ट रोटी के ऊपर भी हम थोड़ा सा साटा लगाएंगे और उसके बाद हम इसे रोल करेंगे। तो इस प्रोसेस को हमें सभी रोटियों के ऊपर करना है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे हाथ का यूज़ कर रही हूँ, आप हाथ से ही लगाएं। अगर ब्रश से आप लगाते हो फ्रेंड्स तो अच्छे से वो नहीं लग पाते हैं, तो इसलिए यहाँ पे मैंने हाथ से ही अच्छे से इसे स्प्रेड कर दिया है। उसके बाद एक तरफ से मैं इसे पकड़कर अच्छे से दबाते हुए हमें यहाँ पे टाइटली रोल करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जिस तरह से मैं यहाँ पे टाइटली रोल कर रही हूँ, बस उसी तरह से हमें यहाँ पे रोल कर लेना है। और ये बहुत टाइट सा रोल हमारा बनके तैयार हो गया है। सबसे पहले मैं यहाँ बीच से कट कर दे रही हूँ और उसके बाद हम यहाँ पे इसे इस तरह से कट कर लेंगे। तो, तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैं किस तरह से कट कर रही हूँ, बस आप भी उसी तरह से कट कर लें और बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से आप ये खाजा की रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं। और इस तरह से हमें थोड़ा सा इसे हाथों से प्रेस कर देना है ऊपर के साइड से, और यहाँ पे सभी को मैं इसी तरह से करके तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने सभी तैयार कर लिए हैं और अब बेलन से हम थोड़ा सा इसे हम फैला लेंगे, जिससे जो हमारा खाजा है बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार होगा। तो हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है और ना ही हम इसे बहुत पतला रखेंगे। यहाँ पे मैंने सभी बना लिए हैं और आप देख सकते हो इसमें लेयर्स बहुत अच्छे दिख रहे हैं, लेकिन जब हम इसे फ्राई करेंगे तो लेयर्स हमारे बहुत अच्छे से खुल के आएंगे। फ्राई करने के लिए आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखें और यहाँ पे आप देख सकते हो जब मैंने यहाँ पे पहला ऐड किया है तो बिल्कुल छोटे-छोटे बबल्स आ रहे हैं। बस इसी फ्लेम पे हमें यहाँ पे ऐड करना है और उसके बाद इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे फ्राई करना है। इसे फ्राई करने में आपको 10 से 15 मिनट लग जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा खस्ता ये हमारा खाजा बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। डेफिनेटली आपकी जो रेसिपी है बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होगी, बहुत सारी परतों के साथ बन के तैयार होगी। और फ्रेंड्स, इस रेसिपी की खास बात है कि इसे आप महीनों स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते। आप इसे एक महीने तक आप इसे रख सकते हो। और ये देखिए, यहाँ पे मैंने सभी फ्राई करके तैयार कर लिया है। चाशनी भी हमने रेडी कर लिया था, तो चाशनी में हमें इसे ऐड कर देना है। जब हमारी चाशनी हल्की गुनगुनी रहेगी उसी समय हमें इसे ऐड करना है। बिल्कुल ठंडी चाशनी में आप इसे बिल्कुल भी ना ऐड करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसे अलट पलट कर मैं यहाँ पे थोड़ी देर के लिए इसे यहाँ पे छोड़ दूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो आप इसे थोड़ी देर के लिए आप इसे चाशनी में डालकर छोड़ सकते हो। अदरवाइज़ आप इसे एक सेकंड या दो सेकंड में ही आप इसे निकाल लें। और ये देखिए, किसी स्टेनर में निकाल लें जिससे जो भी एक्स्ट्रा इसमें शुगर होगा वो निकल जाएगा। और यहाँ पे हमारी बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही कम रसीली सी हमारी जो Khaja है वो बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगी। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ मैंने यहाँ पे गार्निश कर दिया है। और आप देख सकते हो हमारी जो बहुत ही रसीली, बहुत सारी परतों के साथ सिर्फ दो चीज़ों से बनकर हमारा ये Sweet recipe बनके तैयार है। फ्रेंड्स, आप इस होली इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। बेसिक सामान से ये बनके तैयार हो जाता है। घर में रखे हुए सामान से आपको बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है और ये ज़बरदस्त सी रेसिपी आप, आप मेहमानों को सर्व कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो कितने सारे लेयर्स इसमें दिख रहे हैं और एक एक परत आप देख सकते हो कितना ज़्यादा क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है और बहुत ही ज़्यादा
क्रंची बन के रेडी होते हैं और खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी, मेरी ये वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो, कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप इसकी आवाज़ को सुन सकते हो कितना ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं ये, और आप देख सकते हो अंदर से भी ये काफ़ी जूसी हैं। आप इसे थोड़े और टाइम के लिए रखोगे फ्रेंड्स तो ये और भी ज़्यादा जूसी हो जाएंगे, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा टाइम तक इसे नहीं रखा है क्योंकि आजकल सभी हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं, बहुत ज़्यादा मीठा खाना कोई पसंद नहीं करता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप भी एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Okay, bye and take care friends.